नमस्कार, Traders Diary में आपका स्वागत है, कारूबरी हफते का है पहला दिन बर जो संकेत आ रहे हैं वरुण उसमें से तो लग रहा है कि कहीं न कहीं गैप डाउन ओपनी के ही संकेत हैं देफिनेटली ये देखना होगा कि US की बाजारों में किस तरह की हमें उतार चड़ाव देखने को मिले हैं शुकरवार के सत्र में बहुत ज़्यादा संकेत वहां से नहीं आया है अल्मूस्ट फ्लैट सा रुजहानी देखने को मिला है वरुण देफिनेटली आज आज आपके लिए सबसे बड़ा संकेत तो TCA से शायद IT काउंटर भी आपको ड्रैग करेंगे और इसके लिए आप देख रहें कि सिंगापूर निफ्टी में आपको 100 पंड के आसपास की गिरावट देखने मिल सकती है हाला कि आज सिंगापूर और मलेश्या के बासार जो है वो तो बंदे लेकिन एज जेख निफ्टी टेट कर रहा है और 108 अंकों के आसपास की गिरावट मा देखने मिल रही है यहां पर थोड़ा दबाओ है निकई अच्छी खासी तेजी के साथ टेट कर रहा था हाला कि उन लेवल से थोड़ा बहुत नीचे आया है लेकिन अभी भी अच्छी खासी हर्याली जो है वो आपको निकई के यानिकी जैपान के बाजार पर देखने मिल रहे हैं और बाकि अगर आप देखेंगे एशन के मार्केट्स तो उतने बुरे हाल मुझे तो यहां पर नज़र नहीं आ रहे हाला कि शंगई और हैंशंग हां थोड़ा बहुत ओके हैंशंग अगर आप देखेंगे तो दो सवादो पसंट के आसपास की गिरावट है तो यहां से प्रेशर आ टीन के ओपर निकल गए शाद वो यह दरशारी के फेडरल रिजर्व जो है अपने ओवरल स्टैंस जो है वो जो पॉलिसी स्टैंस है उसको एग्रेसिव अभी भी बरकरार रख सकता है तो कहीं से कहीं तक कोई ऐसे सिगनल नहीं है जो कि मार्कोट को सपोर्ट करेंगे जो कि शुरुवात होने वाली है इंडिया में भी जेपी मॉग उसके अदलवा यूस में भी जेपी मॉगन मॉगन स्टैंली जैसे कंपनिया है जो की अपने कई ना कई नतीजे घोशित करेगी चीन का इंफेशन डेटा आने वाला है Q2 GDP डेटा आने वाला है तो काफी सारी आने चीजे काफी सारे डेटा पॉंट्स हे जिसके बीच यह पुरा मार्केट जो है इस हफते क्या आप तो यहां से करीब-कृब दो-3 हफते मानके चलिए इन सभी डेटा पॉंट्स पह Araパंने प्रटे कच्जा टेल फिर से एक सो साथ डॉलर पर पोच गया एक सो चार डॉलर के असपार साथ लाहत तो कहीं नहीं है कुशल फिर बिल्कुल वरू ना बिक्वाली किती है मैंने तो दो क्वाली है लाजली मेरी सूची में मतलब ख़बरों के दम पर जो स्टॉक खरिदारी के हैं वो इह है बाकी जो आधिंग लाजली जो विउ है जो मूड माहल है उसमें मेरा तो विव बिकवाली का यह चले विव तो बिकवाली का है अगर आप देखेंगे निफ्टि और बैंक निफ्टि पर अगर व्यू लेना चाहे लेकिन हाँ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन काफी साथ है ओवर द करने की तो जरूरत नहीं है लेकिन क्यों फोर के जो नतीज़ा है वह कहिना कई अच्छे है और कमनी की रेविन्यूस तो गिरी है लेकिन एबिटा फ्रंट पर अगर आप देखेंगे तो घाटे से मुनाफ़े में कंपनिया यह पांसो तेरा क्रोड का मुनाफ़ा कमनी ने क 76% के आसपास की गिरावट भी हुई है याद रखेगा एक छोटा स्टॉक है उस जास से अगर आप ट्रेड भी रखते हैं तो काफी स्ट्रिक स्टॉप लॉस के साथ आपको यहाँ पर ट्रेड करना है 42.5 के लक्ष के लिए यहाँ पर ट्रेड करना है 39.5 यहाँ से एक रू नतीजों के चलते हैं खरीदारी की सला है बिलकुल तो नतीजों के दम पर MMTC यहाँ पर नंबर्स अच्छे आते विए दिख रहे हैं तो डेफिनिटली इसमें आप खरीदारी करकर चल सकते हैं चलिए कैस पेस से मैंने खबरवाला स्टॉक चुना है और वो है के एस बी लि काउंटर के साथ स्पेर एकसेसरी की सप्लाई है इसके लिए ये कंपनी को ओर्डर मिलता हुआ दिख रहा है तो अच्छी ओर्डर विन के लिहाद से यहाँ पर डेफिनिटली आपको खरीदारी करकर चलनी चाहिए 1525 रुपए के टागेट के लिए 1460 का लगभग प्राइस यहाँ पर खरीदारी कीजिए 1460 रुपए के स्टॉप लोस के साथ तो कैस स्पेस पे केस भी लिमिटेड यहाँ पर खरीदारी करनी है अब चलते अपनी डेरिवेटेव काटेगरी तरफ जिसमें सबसे पहला है फ्यूचर की काटेगरी और आज का फ्यूचर में मैंने चु यहाँ पर आपको बिकवाली करनी चाहिए तो बर्जर पेंट्स यहाँ पर बिकवाली कीजिए 570 रुपए के लक्ष के लिए 593 रुपए हाईर साइड पर आपका स्टॉप लोस बना चाहिए तो यह मेरी तरफ से है फ्यूचर काटेगरी में काटेगरी ओके मेरे तरफ से फ्यूचर में बिकवाली की सलाह और बिकवाली की सलाह है टीसेस में यहाँ पे आपको बिकवाली करना है तो एक कमनी के नतीजे आये है नतीजे हर पैमाने पर हमारे अनुमान से कम है आए को अगर आप देखेंगे तो 52,915 क्रोस के आसपास का अनुमान ह हमारा था 50,591 क्रोज पर आया है माजिन देके हमारा अनुमान 23.7% का था 23.1% पर आया है और 25% से गिर के आया है इसके अलावा मुनाफ़ा अगर आप देखेंगे तो यहां भी करीब-करीब 9478 क्रोज पर आया है जबकि हमारा अनुमान 9950 कोड के आसपास का था तो हर पहमान दूसरा एटलीशन रेट देखे 17.4% से बढ़कर अब 19.7% पर आया है तो यह एटलीशन जो है इन कमणियों के लिए समालना काफी मुश्किल हो रहा है और यह TCS के नतीज़ जो है वो साफ दर्शा रहे हैं सिर्फ यह ही नहीं आप ब्रोकेश हाउस की रिपोर्ट पढ़ि ब्रोकेश हैं तो आप अपने स्टॉप लसे और टागेट जो है उसको फिर से रिविजिट कर सकते हैं और ट्रेल करके इस टॉक में आप ट्रेड ले सकते हैं अब चलते हैं अगली काटेगरी जो की ओप्शिन काटेगरी और ओप्शिन में भी एक आई-टी काउंटर है जह वैसे भी टीसेस के जो नतीज़े आ हैं उसके बाद हो सकता है कि जादतर आई-टी कम्पनी जो है वो प्रेशर मेरा है विप्रो वैसे भी एट्रीशन रेट जादा है और अब तो कुछ खबरे ये भी निकल के आ रही है कि अपने एट्रीशन रेट कम करने के लिए ये पर रिपोर्ट जो है वो सजेस्ट कर रही है देखना होगा किस तक के कदम यह होंगे लेकिन एट्रीशन इन कम्पनियों के लिए बहुत बड़ा सरदग बन रहा है ये साफ समझ में आ रहा है ओवरनाइट एडर भी अगर आप देखेंगे विप्रो का तो उसमें करीब आज यहां भारी बरकम गिरावट देखने मिल सकती है विप्रो में 420 का पूट अप्शन खरीदना है अटा रुपे के लक्ष देखने मिलेंगे बारा रुपे का स्टिक स्टॉप लास भी आप यहां पे रखेगा तो यह तो मेरे तरफ से फ्यूचर्स ऑप्शन दोनों में बिक्वाली की सलाया कुशल वैसे समझ में है विप्रो के एडिया में हुआ गे मुझे भी नहीं समझ में आया है वरुन सुबह से ही रीजन ढूने ही कोशिश कर रहा था है कि हमारे यहां पर बाजार पर अल्मूस्ट आदे परसंट की गिरावट थी शायद से और वहां पर अवरल आईटी इंडेक्स जो है आज दबाव में रह सकता है तो यहां पर आपको वाच आउट करना है पर खासकर विप्रो जिस तरह का EDR में इतना बड़ा डिफरेंस आ रहा है देखना होगा कि किस तरह से उनकी चाल बंती भी नजर आए तो चलिए ऑप्शन के काटेगर विप्रो यहां पर आपको विक्वाली करनी है वरुन की तरफ से और मेरी तरफ से कच्छा तेल पर अगेन एक और प्ले है विक्वाली का कॉल है अपोलो टायस पर यहां पर आपको विक्वाली करनी है फ्राइडे के सत्र में भी थोड़े से कूल आफ होते वे नजर आए थ वहाँ पर recession की जो risk है वो और जादा अब भढ़ते भी नजर आ रही है जिस तरह से यहाँ पर gas की shortage वहाँ पर होती भी दिख रही है तो उस factors को इन फाक्ट यह जो दो factors है इसको ध्यान में रखते हुए Apollo Tires में बिगवाली करनी की रहा है 202 रुपए 50 पैसे के आज़ परस का जो add the money option है वहाँ पर आपको उसका जो put option है वो खरीद कर चलना है करीबन 6.5 रुपए की pricing है 10 रुपए के target लिए यहाँ पर खरीदारी कीजिए और दूसरा stop loss जो रखने है आपको केवल 4 रुपए का होगा तो 2 रुपए नीचे और लगभग 4 रुपए उपर आपको यहाँ पर अपने targets और stop loss सेट करने है तो Apollo Tires options category में आपको इसका put option खरीद कर चलना है चले बढ़ते अपने अगली category जो है टेक्नो पेक और टेक्निकल चार्ट्स पर Tata Power बेहत शांदर performance करता वा दिखाता Friday के सत्र में भी और almost अगर आप देखें तो यहाँ पर आखरी एक डेट घंटे में जो एक consistent return था वो maintain इन्होंने किया है इनफाक्ट यहाँ पर company ने एक इनकी लिए जो खबर आती भी दिखी थी उसका खंडन भी किया है और वो जो circular आया है इसमें इन्होंने जो सफाई जारी किया है इन्होंने clearly यही कहा है कि कोई भी कर्मचारी जो कतित रिश्वत जो bribery का case है वहाँ पर उसमें यह शामिल नहीं है यह तो उस वज़े से यहाँ पर खरिदारी करना है तो दो अच्छे factor यहाँ पर भी play out कर सकते हैं जैसे कि मैंने आप वो लो टायर्स में बताया आपको तो 226 रुपए के target लिए यहाँ पर खरिदारी करनी है 216 आपको stop loss लगाने है चले मेरे तरफ से टेक्निकल एक विक्वाली का call है और वो है Reliance Industries में यहाँ पर आप विक्वाली करके चल सकते हैं दरसल का trade है 2399 के आसपा यहां की करीब करीब 2400 के आसपा रेट कर रहा है यहां से 30 सुपर के ऊपर का आपको stop लाओ सकता है यानि की 2430 का और टागेट जो है 2350 के आसपास का रखना है एक trading bet के लिए आसे मैं आपको दे रहा हूं इसके लिए आप यहाँ विक्वाली कर सकते हैं 2350 के लेट के लिए अब आगे बढ़ते हैं और अगला स्टॉक जो है वो है fundamental category से और fundamentally मुझे जो स्टॉक पसंदे वो है आनन राटी वेल्थ यहां पर आपको खईदारी करना है देके वैसे जितने भी यूनो ब्रोकेज कंपनीज है इन में पिश्चे कुछ दून में काफी अ तो expected है कि शायद income जो के नतीजे अच्छे आएंगे तो उसके पहले आप एक trade ले सकते हैं यहां पर खईदारी कर सकते हैं 670 के लक्ष के लिए 635 का एक स्टिक स्टॉप लॉग भी रखना है तो fundamentally मेरे तफ से counter है आनन राटी वेल्थ यहां पर खईदारी कीजेगा यहां पर लगाया जा रहा है अनुमान की यहां पर जो दूसरी तिमाही की नतीजे है उसमें काफी सारी जो bad news है वो यह factor in करने वाले हैं क्योंकि already inflation जो है काफी हाई है और जब होता है कि जब मोड माहूल खराब हो तो जो companies हैं लाजली अपनी जितने भी खराब news है वो एक को देखें तो अब ऑविसली वाई अपने हां पर तो काफी एक्सेप्शन था और ग्लोबली पी क्योंकि सेकंड वेव की टाइमिंग अगर आप देखेंगे तो लास्ट एर के comparison में वो डेफिनिटली डिफरेंस देगा बट वाटर न कॉर्टर बेसिस पर अगर किसी कंपरी अगर देखेंगे तो वो डेफिनिटली उसके लिए काफी अच्छा अर्निंग सप्राइज होगा डेफिनिटली और इन फाक्ट जैसे कि आप कह रहे थे कि काफी सारे बैड निउस तो इस बार इंडियन बैंकिंग इंडश्री जो है वो भी सबसे बाद निउस जो है इसको काफी होने वाले हैं क्योंकि जिस तर से रेट हाइक हुई है वो बड़ा सप्राइज था इन्होंने आर्बिया से इन फाक्ट कुछ रिपोर्ट से से कह रही थी कि आर्बिया से जाके बोलने वाले हैं कि हमारे जो एंटेम लॉसर उसको करी फवरड करने दिया जाए लेकिन अभी तक उस पर कोई डिशेन आया नहीं और ये कौटर खतम हो चुका है यानि कि इस कौटर में बैंक्स को भी एंटेम लॉसर जो है वो जहिलना पड़ेगा तो काफी सारी जो बैड न्यूस है वो शाद हमारे बैंकिन इंडेक्स हेवी वेट्स है बैंक्स इंडेक्स हेव चलिए निवेश के लिहाद से इनफाक्ट फंडापिक के लिहाद से भी मैं आपको बता दू सबसे पहले तो मैंने जो स्टॉप चुना है वो है एंटीपीसी का काउंटर एंटीपीसी को जो काउंटर चुनने की सबसे बड़ी वज़े ये बन रही है कि एको कुछ खबरे इसी डेवलाप हो रही है कि इनका जो रिनेवबल एनरजी आम है जो ग्रीन एनरजी आम है उसमें स्टेक सेल करके ये लगभग पांच हजार करोर रुपे जुटाने की योजना बना रहे हैं और वैसे भी अगर आप देखें तो एंटीपीसी जैसे स्टेबल काउंटर चले बढ़ते हैं अगली काटेगरी जो है निवेश की और इन्वेस्टमेंट की लिहाथ से मुझे अगेन एक हाई डिविडेंट इल्ड पेइंग स्टॉक वो है पार ग्रिड का पार ग्रिड में आप देखें ये फ्राइडे के सतर में भी दमदार परफॉर्मेंस रही थी दो से डाई परसन की गेंस यहाँ पर भी थे मैं देख रहा था 52 वीक हाई का लेवल्स 242 परफॉर्पे के आसपस का हाई लेवल्स 52 वीक हाई दिखा रहा था यहाँ पर और लगबग मुझे लग रहा है कि अगले 12 महिनों में तो ये एक और नया 52 वीक हाई टच कर सकता है और पावर गिड में भी आप देखें तो यहाँ पर जो निमेच सेज ट्रांसमेशन प्रोजेक्ट है इनका इनोंने और जीता है तो वो भी एक अच्छा पॉस्टिव क्यूज आ सकता है और इसमें डिविडिन डील की जो मैं बात कर रहा हूं अल्मूस पॉने 7 परसन की डि है तो काफी नीचे टेट कर रहा है 254 के आसपास इस कमने का 50 डीक हाई है और 211 के आसपास इटेट कर रहा है नो डाउट हमने आपको लगातार हमारे चैनल पर रिसर्च करके बताया था कि जिस तर से श्री रंका में इसूस चल रहे हैं उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट ज को हो चुका है और 211 के आशपास कर रहा है यहां से पहला टेक्निकल सपोर्ट जो निकल के आता है वो 225 के आसपास आता है और 215 को अगर इसने पार किया तो अगला लیवल जो है वह 202 के आशपास का आपको देखने मिलगा तो फंडुमेंटल श्टोरी तो ठेक टाटा चुना है यहां से चाल से छे मैने का अगर वक्त देंगे तो धाइस सो रुपे के आसपास के लेवल भी एकांट आपको दिखा सकता है हाला कि जैसे जैसे टाइम जाएगा वैसे इस कमनीर से समझना पड़ेगा कि शीलंका का कितना बड़ा इंपक्ट होगा हम वो समझने की को पूरी तर से बता रहे हैं कि यहां खरीदारी के पूरे मोके बन रहे हैं खरीदारी करके चलेगा पहला लक्ष अगर आप एक टेक्निकल ट्रेडर है तो 225 का रखेगा अगला लक्ष जो है वह 250 का ऐस फंडमेंटल पिक में आपको दे रहा हूं आगे बढ़ते हैं और अब खबरों के दम पे जो स्टॉक पसंद है उसकी बात करते हैं खबरों के दम पे एविनू सुपरमार्ट में आप खरीदारी कर सकते हैं क्योंकि इस कमनी के नतीजे आये हैं नतीजे इस कमनी के काफी बैटरीन है ग्रॉस माजिन बढ़े हैं 12% से बढ़के 16% नेट माजिन 9% स आया है याने कि हर पैमाने पर इस कमनी ने अपने नतीजों को बीट किया है नो डाउट पिष्चे कुछ दिन से अगर आप देखेंगे तो इस कमनी में लगातार तीजी देखने मेरे थी करिफ 15-16% के आसपास की गेंस जो है ये काउंटर अल्रेडी दिखा चुका है इसके इस कमनी के जो रिटेल आउटलेट्स थे वो बनते सेल्स नहीं हो रही थी और इसके चलते कहिना के स्टॉक पेटाता लेकिन वहां से देखें किस तका रिबाउंट फैनेशल में अपने इस कमनी ने दिखाया है और याद रखेगा ये कमपनी जो है काफी स्टॉंग हैंड् इन लवर्स पे मिल रही है काफी अच्छी है लॉंग तम के लिए निवेश करना चाते तो साड़े चारा जार इंटाडे के लिए 4020 लेकिन 3900 का आपको एक स्ट्रिक स्टॉप लाज भी रखना है बिलकुल शांदार नतीज़े आते वह दिखें हैं इन फाक क्वार्टर न क अच्छे आते वह दिखें हैं अवेन्यू सूपर मार्ट के लिए चलिए खबरों के दम पर मैंने स्टॉक चुना है ए आई ए इंजिनरिंग का अल्मूस्ट 21,000 करूर रुपे का इसका मार्केट कैप है पर यहाँ पर खबर जो है वो काफी इंट्रेस्टिंग है इस इंजिनरिंग खरिदारी करकर चलिए तेइस सो पचास रुपे के टागेट के लिए बाइस सो पचास रुपे का आपको यहाँ पर स्टॉक लोस लगाना होगा पढ़ते अपनी फाइनल काटेगरी जो है माई चोईस की और वरुन इसमें दो सेल कॉल और एक बाइकॉल है मे सब्सक्राइब करते हैं और जो कॉम्पूटेशन बढ़तावा नजर आ रहा है वो इनके जो स्टॉक प्राइस है उस पर दबाव फिर से जलतावा नजरा रहा है तो यही देखना होगा कि फाइनली यह सब जितनी भी रिशुफलिंग होती है और जितनी भी अरिजमेंट हो तो उस वज़े से भी कई न कई मुझे लग रहा है कि आज यहां पर दबाव देखने को मल सकता है चार्स्रेक्चर वाइस भी थोड़ा कमजोरी का रुजहन फ्राइडे के सत्क्र में इसने दिखाया है तो दो तिन क्यूज है मुझे लग रहा है कि यहां पर बिक्वाली कर तो मुझे लग रहा है कि मिड कैप इटी स्पेस में कहीं न कहीं जो यूरॉप की ग्रोथ रेट TCS में आती भी दिखी है मुझे लग रहा है कि बिरला सॉफ्ट पर जादा दबाव आज देखने को मिल सकता है उस चीज को धान में रखते हैं तो 320 रुपे के टागेट के लि अगले बारा महिनों में कंजर्वेटिव इस पर आपको आइसे से बैंक में आते विए दिख सकते हैं चले मेरे तरफ से माई चोल में तीनों खरीदारी के हैं एक स्टॉक तो है पोकरना यहां पर आप खरीदारी कर सकते हैं बेसिकली इस कमनी के लिए ख़बर आई है कि का स्टॉप लाज रखना है लेकिन एक केवल इंटाडेपे के याद रखेगा इसको हम लॉंग टम के लिए मीडियम टम के लिए नहीं सुझा रहे हैं दूसरा है एशन पेंट्स यहां पर आपको खईदारी करना है नो डाउट कच्छा तेल बढ़ा है लेकिन खबर आई है इस कंपनी के लिए और खबर यह है कि एक ऑगस से कंपनी जो है पेंट्स के दाम फिर से बढ़ाने वाली है तो इस खबर के चलते हो सकता है कि आज आज आपको एशन पेंट्स में तेजी रेखने मिले 2950 के लेवल के लिए खईदारी की जगा 2840 का स्टॉप लाज रखना है बिल्कुल तो चलिए हमने आपको सभी स्टॉक्स और उनसे जुड़ेवे तर्क तो आपके सामने रख दिये हैं पर अब जल्दी से सभी स्टॉक्स और उनके लेवल्स का रीकाप कर लेते हैं दीके कैस पेस से मैंने दिया है कि एस भी लिमिटेड एन पी सी एज से जो उनक को खरिदारी करने की रहे हैं जिस तरह से टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर बन रहा है साथी फंडमेंटली एंटी पी सी काफी जादा मजबूत लग रहा है 148 के टागेट के लिए खरिदारी करिए साथी इन्वेस्ट्मेंट यह लिहाद से पावर ग्रिड अगले एक साल मे 2500 रुपे के टागेट देखने को मल सकते हैं खबरों के दम पर जो SBI Mutual Fund ने खरिदारी की है AIA Engineering में उस वज़े से खरिदारी करनी है और माई जर्स कैटेगरी में दो बिकवाली और एक खरिदारी का कॉल है इंटर्ग्लो वेविशन बिल्डा सौट बेच कर चलिए और ICA से अमनी के नतीजे आये हैं उसके चलते आज यहां पे तेजी हो सकते है 42.5 के लक्ष के लिए खरिदारी कीजेगा फ्यूचे में TCS में आपको करनी है बिकवाली नतीजे थोड़े कमजोर है इसके लिए 32 के लेवल के लिए खरिदारी कर सकते हैं ऑप्शन में विप्रो का 420 क पूट ऑप्शन खरिदना है टेक्निकली रिलाइंस इंडश्री वीक लगता है यहां पे आप विकवाली कर सकते हैं फंडमेंटली आनल राटी वेल्ट में खरिदारी करना है निवेज करना है टाटा कॉफी में 4-6 मैने में 200 के आसपास के लवल आपको देखने मिल सकते हैं विप्रो यहां पे 420 का पूट ऑप्शन है वो आपको खरीद के चलना है आई टी काउंटर्स आज प्रेशर में रह सकते हैं इसके लिए विप्रो का 420 का पूट ऑप्शन आप खरीद सकते हैं 18 रुपे के लक्ष के लिए 12 रुपे का आपको स्टॉप्ट भी रखना है बि देखना होगा कि किस तरह से बाजार पर आज मोर महूल रहता है एजिक सुटी आला की कमजोरी दिखा रहा है तो इन सबी संकेतों को समझने के लिए सीधे चलते हैं शेर बाजार लाइव में आनिल सर और दिपांशु के पास फिलाल दिपांशु हमारे साथ जुड़ चुक कि móटे कि अजय में पास झाप जब क्वांशु के खिले से लिए कर दिए सायु को म समझने के पास पास लिएillar बाज मेंगे के लिए व Benn刀 मेंुह।